Hello friends, welcome back to CG JOB EDUCATION. साथियों, कमेंट में मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर साथी हैं जो कि लगातार प्रश्न पूछ रहे हैं, सर सहायक शिक्षक में चयन कैसे होगा, कितने नंबर वालों का चयन होगा, ये उनका सवाल है। ठीक है, बार बार वे कट आपकी बात करते हैं कि सर कितने नंबर का चयन हो सकता है, इस पर एक वीडियो बनाओ या कमेंट जो करते हैं प्लीज़ सर कमेंट का जवाब दीजिए। तो आज हम इस वीडियो में इन्हीं पर चर्चा करने वाले हैं। ये जो एक वीडियो है दोस्तों, आपकी सभी जो डाउट्स हैं क्लियर कर देंगी। तो आइए वीडियो को शुरू करें। शुरू करने से पहले आप सभी साथियों से निवेदन है, चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक जरूर करें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो सबसे पहला जो हम बात करना जिस पर स्टार्ट करेंगे वो है साथियों, चयन कैसे हो। ठीक है, क्या स्ट्रेटजी आपकी होनी चाहिए कि आपका शिक्षक भर्ती में चयन हो जाए, आप भी सहायक शिक्षक बन जाओ। इसके लिए सबसे जरूरी चीजें हैं आपके पास टाइम टेबल का होना। ठीक है, किस विषय को कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये टाइम टेबल आपके पास होना आवश्यक है। कठिन विषय में आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए। देखिए साथियों, ये मेरी खुद की स्ट्रेटेजी है जो मैं आपको बता रहा हूँ। मैं इंग्लिश में बहुत वीक था पहले, मैंने इंग्लिश को बहुत ज़्यादा ध्यान दिया है, चाहे वो यूट्यूब हो, चाहे कोई नोट्स का हो, हम किसी भी, अ, माध्यम को ले ले साथियों, लेकिन सबसे ज़्यादा मैंने ध्यान दिया इंग्लिश विषय में। सारे विषय एक तरफ तो अंग्रेजी विषय एक तरफ, क्योंकि इंग्लिश शिक्षण शास्त्र जो है बहुत ही टफ था मेरे लिए, इसलिए मैंने भी इंग्लिश पर ही ज़्यादा फोकस किया। इसलिए आपको भी कठिन विषय पर ज़्यादा फोकस करना है। तीसरी बात क्या है, थ्योरी कम और प्रैक्टिस ज़्यादा देना है। ठीक है दोस्तों, लगातार चाहे हम डीएड किए हो, बीएड किए हो, दो साल उनमें हमने थ्योरी पढ़ लिया, उसके बाद जितने भी टीईटी का एग्जाम हो रहा है हम केवल थ्योरी रटे जा रहे हैं, रटे जा रहे हैं, रटे जा रहे हैं, रटे जा रहे हैं। ये कभी भी सिलेक्शन करने का कोई टिप्स नहीं है साथियों। थ्योरी के तो आपने बहुत पढ़ लिया, आप सब आप चीज हर वो टॉपिक आपको पता है, ठीक है, लेकिन आप उस पर प्रीवियस ईयर लगाइए, प्रैक्टिस कीजिए, क्वेश्चन कैसे आता है एनालिसिस कीजिए, किस टाइप से उनको सॉल्व करना है एनालिसिस कीजिए, कैसे आपको चिंतन करना है, कैसे उस आंसर तक पहुंचना है एनालिसिस कीजिए, कौन सी वर्ड्स ऐसे होते हैं जो निगेटिव होते हैं जिनको हमको ऑलरेडी चारों ऑप्शन में काट देना है, उनको यदि आपको समझना है तो प्रैक्टिस कीजिए। और प्रैक्टिस कहाँ से होगा, तो आपको प्रीवियस ईयर लगाना है साथियों। यही एकमात्र विकल्प है जो कि आपको सफलता दिलाएगा, जो कि आपको सहायक शिक्षक बनाएगा।
और सबसे अहम बात साथियों, आपका टाइम मैनेजमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं स्वयं अनुभव किया हूँ, मेरे बगल के जो साथी है, मैं भी हर बार टीईटी का एग्ज़ाम देता हूँ साथियों, सीजी टेट का। इस बार भी मैंने एग्ज़ाम दिया हुआ है। मेरे बगल में एक मैम बैठी थी, स्पेशली मैं किसी का नाम नहीं लेता, वो इतना टाइम ले रही थी, कहना चाहिए सीडीपी, एक अकेले सीडीपी को उन्होंने 50 मिनट से भी ज़्यादा ले लिया। फिर मेरे को उनको देखकर मुझे रहा नहीं गया साथियों, मैंने उनसे कहा मैम यदि आप इस स्पीड से क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपका पूरा डेढ़ सौ क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा, स्पीड बढ़ाइए। तो मैम ने बात सुना, लेकिन काफ़ी जो टाइम है उन्होंने खो दिया था साथियों। लास्ट में उन, हुआ क्या उनके साथ, उनको तुक्का लगाना पड़ा, क्योंकि उनको डेढ़ सौ में डेढ़ सौ क्वेश्चन सॉल्व करना था। यही कंडीशन आपके साथ ना बने, इसलिए आपको टाइम मैनेजमेंट सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, टाइम मैनेजमेंट पर बिल्कुल ध्यान दें। बाल विकास की बात हो या कुछ भी चीज़, देखिए शिक्षण शास्त्र तो चिंतन पर आधारित है, फिर भी आपको 30 मिनट से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं देना है। यदि आप ये पांच स्ट्रेटजीज अपनाएंगे तो आपका चयन आराम से हो जाएगा साथियों। दूसरी बड़ी बात, कितने नंबर में चयन हो, ये भी बड़ा सवाल रहता है। देखिए पिछली बार टॉप टेन की हम बात करें सहायक शिक्षक में तो 124 नंबर हाईएस्ट गया था, उसके बाद 113 नंबर ऐसे उतरते हुए आया था। ठीक है साथियों, तो यदि आप जनरल कैटेगरी में आप सिलेक्शन चाहते हो तो आपका 90 से यदि ऊपर आता है साथियों तो आपका नाम जनरल में आएगा। आप कौन से कैटेगरी से हो मतलब इससे नहीं है। मैं खुद ओबीसी से हूँ, लेकिन मेरा चयन जनरल कैटेगरी में हुआ है, क्योंकि यदि आपका अच्छा रैंक होता है तो पहले जनरल में काउंट होता है। यदि आपका नाम जनरल में नहीं आ रहा है, आप चयन होने से चूक जा रहे हो, तभी आपको आरक्षित कैटेगरी का लाभ मिलता है। ये हमेशा याद रखें, बहुत कम लोगों को पता रहता है। बात करें ओबीसी की तो ओबीसी में अस्सी पर अस्सी नंबर से ऊपर वालों का ओबीसी में होगा और एसटी एससी में आप पाँच और दस नंबर का प्लस माइनस कर सकते हो। तो इस तरह से आपका जो चयन है साथियों होगा। साथियों यदि आप जनरल के हैं तो आप 100 प्लस का टारगेट लेके चलो। यदि आप ओबीसी भी हो तो 90 प्लस का टारगेट लेके चलो। यदि आप इतना आप टारगेट लेके चल रहे हो तो आपको सहायक शिक्षक बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको पॉजिटिव दिलाना चाहता हूँ, पॉजिटिविटीज़ आपके अंदर भर देना चाहता हूँ साथियों, ताकि आरक्षण की वजह से जो निगेटिविटी आपके दिमाग में घूम रही है वो पूरी तरीके से पॉजिटिव हो जाए और आप दिल से, दिलो जान से तैयारी में लग जाओ। आशा और विश्वास के साथ कि आप भी एक पद जरूर लाएंगे, आप भी सहायक शिक्षक बनेंगे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय हिंद, जय भारत।